नमस्कार स्वागत आप देख रहे हैं नेक्स्ट नाइन स्प्रीच्वल मैं हूँ आकाश देव शर्मा नेक्स्ट नाइन स्प्रीच्वल के खास प्रोग्राम कुंडली की दुनिया में आज हम आपको बताएंगे कि आखिर कुंडली होती क्या है कुंडली के क्या माइने हैं क्या महत्व होते हैं आखिर जीवन में कुंडली क्यों जरूरी होती है इन सब विश्यों पर बात करने के लिए हमारे साथ स्टूडियों में मौजूद हैं हमारे महिमान अचारिय पंडित सुनील शर्मा जी बहुत बहुत स्वागत है पंड़ जी आपका हमारे साथ कारेकरम में जुणने के लिए साथी पंड़ जी हम आपसे जानेंगे अपने दर हुमारे जन्म के समय प्रमान में नवग्रह की क्या इस्थति होती है जो की ईश्वर के द्वारा निशित की जाती है वह इस चार्ट के द्वारा हम जान सकते हैं उसी चार्ट को हम ज्यूतिश में कुंडली कहते हैं इस्पे बिशम आपको बताओं करोडों पहले महरेशी पाराशर ने ज्योति शास्त्र का निर्बान किया जिसमें इस पाराशरी ज्योतिस के नाम से जिसको चानते हैं पाराशरी ज्योतिस आप पर akan और आज उसी कुछ की पर्द्थ की को जोतिष्शास्त्र में उप्योग बलाते हैं वैसे तो आज कई और पर्देतियां भी यूग में लाई जाती हैं वी जोतिष्वे जैसा की जार्यास्त कि कमेस्ट रूप से ज्यादा मेहत्व दिया जाता है क्योंकि इसकी फलित में सिटिकता बहुत ज्यादा है इसलिए आज हम पारशरी यूतिश को ही अध्यन में लाते हैं अब कुंडली को जानने के विशे में मैं आपके चार्ट के दूआरा सम्झाना चाहूंगा कि पंडली गद्रशक को आप बताए कि कुंडली का जो महत्व है वों जीवन में कितना जरूरी है देखिए कुंडली बनाना इसलिए आती अवशक है कि हम उसे यह जान पाते हैं कि जातक का जन्म किस आवस्था में हुआ है जैसे कि आज के युग में मूलों में भी जन्म होता है तो मूलों का एक प्रतिकूल प्रभाव बच्चे के जीवन पर पड़ता है उसके लिए हमें उसके लिए पूजय आर्चन वगरा करानी पड़ती है और विशेश मेहत तो कुंडली का हमें समय समय पर मिलता ही है क्योंकि कभी हमें अपने विवसाइग के लिए कभी किसी के लिए कभी हमारे स्टेड़ी के लिए हमें कुछ देखना पड़ता अपने बच्चों के लिए है आपने लिए तो इसलिए कुंडली तो बहुत अतिया वश्यक और खास जो इसका जरूत पड़ती है विवा के समय विवा के समय पर वर और कन्या की कुंडली का मिलान करके ही शाधी तै की जाती है हिंदू मैं ऐसा प्रमान मिलता है तो हमारे पंड़जी ने बताया दर्शकों आपको कि किस प्रकार से कुंडली का महत्व हमारे जीवन में होता है यह केवल महत्व हमारे जीवन से ही सिमटकर नहीं रह जाता बलकि कुंडली से हमारा पूरा ब्रमान्ड जुड़ा हुआ है या यू कहें कि कुंडली हमारे विवहा के समय भी बड़ी महत दा रखती है तो पंड़ जी आप बताईए हमारे दर्शकों को कि कुंडली कैसे बनाई जाती है या किस तरीके से हमारे दर्शक घर बैठे कुंडली का ग्यान या कुंडली बना सकते हैं देखिए दर्शकों में यहाँ पर आपके चार्ट के दौरा यह समझाने का प्रयास करूँगा कि कुंडली होती क्या है और क्या-क्या उसमें होता है यहाँ पर मेरे पास यह क्या कुंडली है जिसमें कि आप देख रहे होंगे 12 बॉक्सिस बने हुए है और 12 इन खानों में कुछ नमबर लिखे हुए है 1 से लेके 12 तो जिनकों कि हम 12 हाउसिज भी कहते है 12 हाउस भी कहते हैं या 12 खाने कहते हैं यह हैं जो कुंडली है यह नौर्फ प्रयात में है जो जो कि हम प्रचलिन में रहती है हमारे और वी प्रकार से कटम ऐसे बन्ती है। साट में साथ स्टाईल से बनती है उड़ीय के सबनती है। और यहां सब कि विदेशों पांच छह साथ आठ नो दस ज्यारा बारा यह हमारे 12 हाउसेस बारा भाव है कि यहां एक लिखा हुआ है इसको हम पृष्ठम भाव कहते हैं फॉर्स्ट इसमें देख immersed लगन भी लिखा हो रहा है तो यह किसी भी कुंडली में कि इंजातक के कूंडली यह पहला स्थान जो होता है लगन मेरा Tu है इसके बाद आता है दूसरा स्थान यह दूसरा भाव हो गया यह तीसरा यह चौसा है पांचाफ्वा एच-छाठा इस तरह से 12 भाव होते हैं हर भाव को अलग अलग चीजियों से देखा जाता है जैसे कि हम आप यहां पर आपको पहले बताएं प्रतम भाव जो है इससे हम व्यक्ति के शारिरिक गठन का अध्यन करते हैं उसकी पुष्टता उसका विचार स्वाब, उसका शोरिय, उसकी आत्पवुध्धी, इस समका विचार करते हैं इस तरह से कह सकते हैं कि से सेल्फ भाव बोलते हैं सेल्फ आउस अपने आप जा तक कि अपनी जो कारे शमता है बहुत दिक शमता है उसके बारे में पहले भाव से प्रसम भाव से हम उसका आग्रण करते हैं कि अब मैं बताने चाहूँगा नंबर दो कि इसको कहते हैं धन भाव और गवाणी भाव हमारी भोल चाल का ढंग धन की इस्तिती कुटुम परिवार इसी से हम जानते हैं तो दर्शकों अब हम बात करते हैं तीसरे खाने की यानि कि थर्ड हाउस की इस थर्ड हाउस को हम पराकरम का भाव कहते हैं इस भाव से हम छोटे बाई वेलों का भी अध्यन करते हैं और शोरे हैं धहरी हैं साहस इन सब के बारे में हम विशार करते हैं किसी भी जातक के बार अब अगला भाव आता है चर्था वाव जिसको सुत्वाव कहते है इस स्ोका हाँ अ обязательно कहते हैं मात्र है मतलग माता का भाव इस से वह सुख संपत्थे सुख यह सब कद्यर करते और माता का स्वास्ते माता से रिलेशन यह इस चर्थे करते जाना जाता है और हमारी शिक्षा माध्यमिक शिक्षा वह हम इस चौछे भाव से देखते हैं अब दसको यह पांच्वा घर इसको बोलते हैं फिर ताउस पांच्वा भाव से यह संतान भाव कहते हैं इससे संतान के संख्या संतान का केरेक्टर यह सबका ज्यान होता है और पुनर जनम के से संबंद के संबंद में इससे विचार के जाता है और प्रेम विवा भी इसी से हम लेखते हैं तो तरशको पांच्वा घर की मैत्ता किसी भी जातक के लिए बहुत ज़्यादा होती है और किसी भी जैता का आईक्यू लेवन इसकी बहुत दिक्षमता वो दी कितनी है वो इससे पांच्वे घर से ही हम देखती अब मैं बताना जाओंगा छटे घर के बारे में छटा घर होता है रोग रिण शत्रू का रोग रिण शत्रू का अंकलन इससे करते हैं गुप्त शत्रू ह हमारे रोग उसकी रोग के तीवड़ता आधी का इससे बोर होता है अब आईए बात करें तो सेवन्था उसकी बहुत इंपोर्डेंट भाव है यह यह होता है इस्त्री के लिए पती का अब पुरुष के लिए पत्नी का पार्टनर्शिप का साजेदारी और डेली इंकम रो यह बाथ करें अस्त्रम भाव की एड़ इड़ तॉ जिसको के मिर्टी का भाव क्याति आयू भाव क्या समस्या अ क्या सकते हैं उसके बारे में यह कैसे करें वो इस भाव से हम देखते हैं अब आए नवम भाव नवम भाव भाग्य का अश्थान होता है भाग्य धर्म और पिता इससे संबंद्ध जो भी चीज़े होती है नहीं दाउस से धर्म करम की प्रक्रिया धर्म करम को देखना कितना दान पुन्न वो सब हम नवेगर से ही हमाएं के अब दर्शक आजाता है दस वाहां है दस नमस्तान होता है व्यापार करमव थी अ कि मैं कि करते हैं नौकरी में यह ष्यार्स में है तो नोकरी देखेंगे और पिता से सुखत वंढ़कर देखें यह ज्यारवे भाव पर ज्यारवा भाव होता है लाव स्थान प्रॉफिट का हूश फुल्फिल ऑफ डिजायर बड़े भाई बेन का विचार भी से किया जाता है जो भी आपके डिजायर है उनकी समिश्या किसी से जलती है अब आता यह आपका बारवा स्थान द्वादस नीचत किसी भी रूप में हो सकता है आपकी पढ़ाई का हो सकता आपके मन का हो सकता आपकी हेल्थ का हो सकता है आपके धन का हो सकता है यात्राएं लंबी दूरी यात्राएं विदेश यात्राएं यह सब कुछ हम बारवे स्थान से देखते तो दर्शकों आज आपने का इन 12 गरों से ही निकाल सकते हैं आज आपने देखा यहाँ पर एक दो तीस चार पांच नमबर लिखा हुओ ऐसी कुछ यहां पांच भी हो सकता है शेसा आठ नो दस ऐसे भी हो सकता है यह बारा जो नमबर लिखे होए यह हमारे 12 राशिया है तो इस बदाशे होती एक नंबर का दिन यहां प्Les पूर्सानी में यह सब आपको बताएं कि घर बैठेगे बड़ी शांती से अपने42 का अभ्लोग कर सकते तो पंद्र जी आपने बताया हमारे दर्शकों को कि कुंडली आखिर कैसे बनाई जाती है कुंडली में क्या-क्या होता है जीवन से संभंधित जुड़ी साड़ी बात हैं आपने हमारे दर्शकों को बताई साथी बड़े संखेप में मेरा एक और सवाल है पंद्र जी बाकि जन्म के समय जो हमारी कुंडली बनी वहां ग्रहों की स्थिती थी आपको नज़र आती है आप किसी भी गूगल में जाकर कोई चार्ट खोल के देख लीजिए आपको वहां ग्रह भी नज़र आएंगे जंद्र महासूर्य अबुद्र गुरु शनी तो वह इस्थिती जन के समय होती है कि ब्रह्माण में जब हमारे जन्म हुआ जातका जन्म हुआ उस समय ग्रहों की स्थिती क्या थी लगन में कौन से घरते पहले स्थान में दूसरे स्थान में ऐसे करके सब ग्रहों की प्लिस्मेंट होती है वह हम आगे के कारे में कार्यक्रावों में आपसे वि प्रोग्रामों में आप इसी प्रकार से सीखेंगे तो दर्शकों आपने देखा किस प्रकार से हमारे पंड़जी ने आपको बताया कुंडली के बारे में आखिर कुंडली कैसे बनती है आपको अपने चार्ट के जरिये समझाया कि कुंडली बनाने के क्या क्या तरीके होते है साथ ही ग्रहों का क्या प्रभाव होता है कुंडली पर वो भी आपको समझाया तो दर्शकों आपने हमारे इस खास प्रोग्राम कुंडली की दुनिया में हमारे पंड़ाई से बहुत कुछ सीखा बहुत बहुत शुक्रिया पंड़ जी आपका हमारे साथ कारेक्रम में समय निकालने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी दर्शकों का भी कारेक्रम देखने के लिए और हाँ आप हमारे चैनल लेक्स्ट नाइन स्प्रिच्वल को सब्सक्राइब करना ना भूलें नमस्कार